नमस्कार दोस्तों, RC study में आपका स्वागत है। आज हम लोग अध्ययन करेंगे भूकंप किसे कहते हैं या क्या होते हैं। तो भूकंप का सरल अर्थ होता है भूमि का कांपना या पृथ्वी का हिलना, उसे भूकंप कहते हैं। भूकंप के दौरान पृथ्वी के आंतरिक भाग से अचानक ऊर्जा मुक्त होती है, जो चारों दिशाओं में भूकंपी तरंगों के रूप में फैल जाती है और यही तरंगे भूमि पर कंपन कराती हैं। भूकंप आने से पहले वायुमंडल में रेडान गैसों की मात्रा में वृद्धि हो जाती है। भूकंप का अध्ययन करने वाले विज्ञान को सिस्मोलॉजी कहते हैं और भूकंप मापने के लिए जिस यंत्र का उपयोग किया जाता है उसे सिस्मोग्राफ कहते हैं। भूकंप की तीव्रता मापने के लिए रिएक्टर पैमाना का उपयोग किया जाता है और फिर जहां से भूकंपी तरंगें मुक्त होती हैं उसे भूकंप मूल या उद्गम केंद्र कहते हैं। जहां भूकंपी तरंगें सबसे पहले पहुंचते हैं उसे अभिकेंद्र कहते हैं।